नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम श्याम है, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस नए वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी लोगों से वीडियो आप अंत तक देखें, जिससे कि कंप्लीट जानकारी आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, आज हम हमारे पास चाबी है VERNA FLUIDIC पुश बटन वाली की, यहाँ आप देख सकते हो। और इस चाबी का मैं ट्रांसपोंडर और रिमोट का फ्रीक्वेंसी टेस्ट करने वाला हूँ अपने VVDI mini key tool से। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये है मेरा VVDI mini key tool और यहाँ पर है इसका चाबी VERNA FLUIDIC। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ज़्यादातर जो मेरे भाई हैं जो इस टूल को इस्तेमाल कर रहे हैं वो इसका रिमोट का ट्रांसपोंडर और अगर फ्रीक्वेंसी रिमोट का टेस्ट करना चाहते हैं तो वो अपने मोबाइल से टेस्ट करते हैं मोस्टली। ज़्यादातर लोग मोबाइल या टैबलेट या जहाँ पर भी उसने उन्होंने VVDI की टूल प्लस का सॉरी हाँ VVDI mini key tool का एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखा है, वहाँ से वो टेस्ट करते हैं। लेकिन आज का इस वीडियो देखने के बाद आप लोगों को अपना मोबाइल, टैब या कोई भी अदर डिवाइस इस टूल के अलावा यूज नहीं करना पड़ेगा। आप डायरेक्टली बिना किसी दूसरी डिवाइस की मदद के अपना ट्रांसपोंडर रिमोट का या उसका फ्रीक्वेंसी टेस्ट करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली टेस्ट कर सकते हैं, कोई भी एक्स्ट्रा डिवाइस आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाला है, स्पेशली उन भाई लोगों के लिए जो स्पेशल की का काम करते हैं, क्योंकि कभी-कभी जल्दी होती है हम लोगों को, इतना टाइम भी नहीं होता कि मोबाइल ऑन करें या टैब ऑन करें, उसके बाद चाबी टेस्ट करें कि चाबी सही है या उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है। तो यही सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वो तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आप VVDI का मिनी की टूल ये यूज कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक पावर बटन दे रखा होता है, ये पावर बटन है, तो ये बटन आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। लॉन्ग प्रेस बोले तो थोड़ा देर तक इसे दबा के रखना है। तो यहाँ पर मैंने दबा के रखा, ये इसका सीरियल नंबर आया और यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें तीन ऑप्शन ये बता रहा है, ब्लूटूथ का सिंबल आ रहा है, क्रॉस बन के आ रहा है, और इसका मतलब ये होता है कि ये डिवाइस हमारा मोबाइल या किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्टेड नहीं है। बाकी का यहाँ पर ये बता रहा है बैटरी कितना है इसका, दो पॉइंट चार्ज है, चार्ज है, और ये इसका फर्मवेयर वर्जन बताता है, वर्जन 1.3.1।
तो आपको क्या करना है, अभी फॉर एग्जांपल इसके अंदर तो दो ही चीज़ें होती हैं जिनमें हम लोग इंटरेस्टेड होते हैं चेक करने में। पहला ट्रांसपोंडर और दूसरा होता है इसका फ्रीक्वेंसी, रिमोट फ्रीक्वेंसी। तो अगर शुरू करते हैं कि इसका ट्रांसपोंडर कैसे टेस्ट करते हैं, सबसे पहले यही करते हैं। तो आपको क्या करना है, ये जो चाबी है इसे आपको इसके सेंटर में रखना है इस तरीके से। यहाँ पर आप इसका पोजीशन देख सकते हैं, इस तरीके से आपको रखना है। और ये जो इसका पावर वाला बटन है इसे आपको एक बार प्रेस करना है। सिंपल मैंने एक बार इसे प्रेस किया, एक बार मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा जल्दी हो गया इस तरीके से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो I D forty six. कहने का मतलब है ये जो स्मार्ट की है हमारी, इसके अंदर ट्रांसपोंडर है I D forty six. ये आप सभी लोगों को मालूम होगा कि इसका जो ट्रांसपोंडर है वो सर्किट में इनबिल्ट रहता है, ट्रांसपोंडर अलग नहीं होता। रिमोट और ट्रांसपोंडर एक ही सर्किट में रहते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर आप इस चाबी को प्रोग्राम करते हैं तो आपको रिमोट सेपरेटली प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली आप चाबी प्रोग्राम कर दो, रिमोट ऑटोमेटिकली प्रोग्राम हो जाएगा। तो यही इसीलिए इसका जो सर्किट है वो उसके साथ इन, इनबिल्ट है, ट्रांसपोंडर के साथ। ट्रांसपोंडर रिमोट एक ही सर्किट में। तो इस तरीके से तो आप कर सकते हैं इसका और ट्रांसपोंडर टेस्ट। सिंपली ये पावर वाला बटन एक बार दबाना है और जैसे ही एक बार दबाएंगे आप, ये बता देगा इसके अंदर ट्रांसपोंडर कौन सा है। तो ये काम हो गया हमारा ट्रांसपोंडर का, ठीक है। और अभी हम बात करते हैं कि इसका रिमोट कैसे टेस्ट करेंगे। रिमोट टेस्ट करने के लिए थोड़ा सा प्रोसेस डिफरेंट होगा। अभी अगर इस पोजीशन में आप रिमोट लॉक अनलॉक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी रीडिंग नहीं आ रही है। और बाकी का ये मैं गाड़ी के अंदर हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो आप, गाड़ी लॉक अनलॉक हो रही है, रिमोट तो मेरा सही है, लेकिन अगर आपको इसके अंदर टेस्ट करना है तो आपको क्या करना है, सिंपल प्रोसेस है, वो मैं आपको बताता हूँ। आपको ये जो पावर वाला बटन है इसे थोड़ा लॉन्ग प्रेस करके रखना है, थोड़ा सा लॉन्ग। तो यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी वाला ऑप्शन आ गया, थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस रखेंगे फ्रीक्वेंसी वाला ऑप्शन आ जाएगा। और जब ये फ्रीक्वेंसी वाला ऑप्शन आ जाए तो आपको क्या करना है, रिमोट अपना इस तरीके से लेना है और कोई सा भी एक बटन प्रेस करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार सौ तैंतीस पॉइंट नाइन टू, ये लॉक, ये अनलॉक और ये है हमारा डिक्की डिक्की वाला बटन एक बार दोबारा दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हो, ये वेरी कर रहा है फ्रीक्वेंसी, लॉक अनलॉक, और ये रहा हमारा फ्रीक्वेंसी। तो दोस्तों इस तरीके से ये केवल स्मार्ट की पर ही काम नहीं करेगा, अपितु जितनी भी चाबियां हैं उनके अंदर रिमोट हो या ना हो, अगर रिमोट है तो आप रिमोट भी इसी तरीके से टेस्ट कर सकते हैं, और अगर ट्रांसपोंडर है तो वो भी आप इस सेंटर कॉइल में डाल के टेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका टाइम भी सेव होगा, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको कोई दूसरी डिवाइस कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने देखा होगा कि इसका एक एप्लीकेशन होता है जो आपको प्ले स्टोर से मिल जाता है, और वो एप्लीकेशन आप अपने एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म में कहीं पर भी उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, भले ही वो आपका मोबाइल हो, टैब हो, लैपटॉप हो, कुछ भी हो, उसमें वो आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और उसके बाद में आपको डिवाइस को ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है। यहाँ पर ये डिवाइस है ना, और इसके अंदर ये ब्लूटूथ का सिंबल आ रहा है, इसके आगे क्रॉस बना हुआ है, लेकिन जब ये ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा तो इसमें राइट का एरो आ जाएगा, ये क्रॉस वाला हट जाएगा, और उस एप्लीकेशन के थ्रू सेम काम आप कर सकते हैं। ये रिमोट का फ्रीक्वेंसी टेस्ट कर सकते हैं, इसका ट्रांसपोंडर टेस्ट कर सकते हैं, और बाकी के जो भी ऑपरेशन है चाबी से रिलेटेड वो सारे काम आप कर सकते हैं। लेकिन इस तरीके से आपका काफ़ी टाइम सेव होगा, आपको एक्स्ट्रा डिवाइस सेव, आपको एक्स्ट्रा डिवाइस कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है इस मशीन के अंदर। और हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि इस तरीके से बिना एक्स्ट्रा डिवाइस यूज़ किए आप इस मशीन से केवल ट्रांसपोंडर और रिमोट टेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे फंक्शन होते हैं, जैसे आपको ट्रांसपोंडर जनरेट करना है या आपको रिमोट जनरेट करना है, तो उस केस में सॉफ्टवेयर यूज़ करना कंपलसरी हो जाता है। उसके लिए आपको कोई एडिशनल डिवाइस यूज़ करना ही पड़ेगा, उसके अलावा आ, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर की जा सके। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस टाइप के टेक्निकल वीडियोस मैं आए दिन यूट्यूब पर अपलोड करता रहता हूँ। बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें, जिससे कि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का आन <clears throat> वीडियो को देख सकें और उससे जानकारी प्राप्त कर सकें। तो thank you, thank you for watching my video. I will see you next video. Till then bye bye, take care, love you all.